हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं homeopath medicine SEPTA out drop के बारे में। इसका यूज हम अपने पशुओं में कहाँ करते हैं, इसका यूज करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। यह एक होम्योपैथ मेडिसिन है, आपको किसी भी प्रकार के आपके पशु के ऊपर साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है। यह ब्रिटिश होम्यो कंपनी द्वारा बनाया गया है। यह एक SEPTA OUT Drops के रूप में आपको यह मार्केट में मिलता है। आपको हम बताएंगे इसका यूज हम कहाँ कहाँ पे करते हैं। सबसे पहला कंडीशन रिटेंशन ऑफ placenta, जहाँ पर आपके पशु का जेर फंस जाता है, यानी खेड़ी फंस जाता है, placenta फंस जाता है, बाहर नहीं आ पाता है, अधिक समय हो जाते हैं, उस कंडीशन में आपको इस SEPTA OUT Drops का यूज करना है। आपके पशु का जेर बहुत ही आसानी से बाहर ला देता है। सबसे पहले जहाँ पर अगर आप चाहते हो कि आपकी पशु ब्याने के बाद जेर न रुके, जेर न बजे, तो जैसे ही आपकी पशु ब्याती हैं, बच्चा देने के तुरंत पश्चात आप इसे चालीस बूंद इसे दे सकते हैं। देने के बाद दो से तीन घंटे चार घंटे में आपकी पशु आसानी से जेर गिरा देती है, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होती है। और अगर आपकी पशु जेर नहीं गिराई है तो वहाँ पे भी आप इसका यूज करा सकते हो। कंटिन्यू आपको कराना है, चालीस चालीस बूंद आपको इसका यूज कराना है। इस पे आपको तीस तीस बूंद सजेस्ट किया गया है, लेकिन आप इसका यूज चालीस बूंद कर सकते हैं। और हम बताएंगे इसका यूज और कहाँ कहाँ करता है। जैसे मैंने आपको बताया कि जहाँ फंसा हुआ जेर बाहर आता है, उसी प्रकार से यूट्रस के सफाई के लिए काम आता है। यानी जहाँ पे आपकी भेड़ हो, बकरियाँ हो, गाय हो, भैंस हो, बार बार रिपीट करती हैं, गाभिन नहीं होती हैं, पशु के यूट्रस से पस आते हैं, मवाद आता है, तो उस कंडीशन में भी आप इस SEPTA OUT Drops का यूज कर सकते हैं। क्या क्या मिला होता है ये भी आप दे सकते हैं। तो जहाँ पे आपके पशु में पायोमेट्रा मेट्राइटिस की समस्या होती है, यानी बार बार रिपीट की समस्या होती है, तो वहाँ पे भी आप इस SEPTA OUT Drops का यूज अपने पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों, यह एक यूट्राइन टॉनिक है, होम्योपैथ यूट्राइन टॉनिक है, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। कुछ कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जैसे कि आपकी पशु खा पी नहीं पाती हैं, तो एक यह एक होम्योपैथ मेडिसिन है, इसे आप चालीस बूंद तीस बूंद पशु को रोटी पर देकर आसानी से खिला सकते हो। पशु आपकी बहुत ही आसानी से खा जाती हैं, खिलाने में किसी प्रकार की समस्या नहीं होती है। यह एक इसकी बहुत ही खास बात है। लार्ज Animal में जैसे मैंने आपको बताया तीस से चालीस बूंद यूज़ कर सकते हैं। भेड़ बकरियों में आप दस से पंद्रह बूंद यूज कर सकते हैं इसका यूज। इसकी एम आर पी एक सौ अस्सी रुपये है और आपको ये करीब एक सौ पचास रुपये तक मेडिकल स्टोर पे आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।